Hi everyone, welcome back to my channel. मैं हूं अपर्णा। आज मैं लाई हूं shimla mirch की बहुत ही यूनिक रेसिपी। तो इसे आप जिसे भी खिलाएंगे ना, वो बस आपकी तारीफ़ करेगा और ऐसी रेसिपी आपने अभी तक नहीं बनाई होगी। तो चलिए देखते हैं कैसे बनती है। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। बेल को प्रेस कीजिए न्यू वीडियो अपडेट के लिए। तो यहाँ पे मैंने इन्हें अच्छे से धो लिया है। अब हम इन्हें कट करेंगे। तो हमें इन्हें इस तरह से थोड़ा थोड़ा कट करना है। तो दोनों तरफ से थोड़ा थोड़ा हम इसे कट करेंगे। इन्हें हमें ट्रिम करना है और एक कट हम सेंटर से लगा देंगे। तो अब हम इनके सीड निकाल देते हैं। तो आपको बिल्कुल ऐसे ही कट करनी है shimla mirch. तो इस तरह से देखिए हम अपनी सारी shimla mirch को कट करेंगे, फिर आपको दिखाते हैं। तो अब चलिए चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पे। तो यहाँ पे मैंने देखिए कढ़ाई ले ली है, कढ़ाई को गैस पे रख दिया है और अब हम कढ़ाई में ऐड करेंगे ऑयल। तो यहाँ पे मैंने दो छोटा चम्मच ऑयल ऐड किया है। तो फ्रेंड्स मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है, यानी सरसों का तेल। आप कोई सा भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं जो भी खाते हैं। तो तेल जैसे ही गर्म होता है हम इसमें करीब दो से तीन पिंच ऐड करेंगे हींग और साथ ही चौथाई टीस्पून ऐड करेंगे हम जीरा। दोनों को हम फ्राई कर लेंगे। तो जीरा और हींग जलना नहीं चाहिए, इतना हमें इन्हें फ्राई करना है। अब हम यहाँ पे बारीक कट किया हुआ प्याज ऐड करेंगे। तो प्याज को मैंने चॉपर से चॉप कर लिया है। यहाँ पे मैंने एक बड़े साइज़ का प्याज लिया है। आप यहाँ पे प्याज को कद्दूकस करके भी ले सकते हैं या फिर आप प्याज का पेस्ट भी बना के ले सकते हैं। तो प्याज को थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं। तो देखिए प्याज हमारा गोल्डन हो चुका है। अब हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। आप चाहें तो अदरक लहसुन को कद्दूकस करके भी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो अदरक लहसुन का कच्चापन चले जाए जब तक हम इसे थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं। और अब हम यहाँ पे कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने चौथाई टीस्पून रेड चिली पाउडर लिया है, साथ ही आधा टीस्पून लिया है हल्दी पाउडर और आधा टीस्पून लिया है मैंने धनिया पाउडर। मसालों को अच्छे से मिक्स कर देते हैं। और यहाँ पे देखिए हमारे जो मसाले हैं थोड़े से रोस्ट हो गए हैं। अब हम यहाँ पे एक टमाटर ऐड करेंगे। तो देखिए टमाटर को मैंने चॉपर से चॉप कर लिया है। तो आप यहाँ पे टमाटर की प्यूरी भी ऐड कर सकते हैं या फिर टमाटर को बड़े बड़े पीसेस में कट करके भी ऐड कर सकते हैं। तो वहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगेगा टमाटर को पकने में, इसलिए मैंने इस चॉपर से चॉप किया है। अब टमाटर को थोड़ा सा फ्राई करेंगे। इससे पहले हम यहाँ पे इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे ताकि टमाटर हमारे जल्दी से सॉफ्ट हो जाएं। और अब हम अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। फ्रेंड्स आप यहाँ पे एक रेसिपी से दो रेसिपी बना सकते हैं और वो कैसे, तो वो मैं आपको आगे बता दूँगी। तो अभी देखिए यहाँ पे हम टमाटर को अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अब हम इसको ढक देंगे और ढक के हम इसे करीब एक मिनट के लिए पका लेते हैं। तो एक मिनट में अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा और मसाले भी अच्छे से कुक हो जाएंगे। तो चलिए इसको हम ढक देते हैं।
और यहाँ पे हीट को लो कर दीजिए। अब देखिए लगभग एक मिनट हो चुका है। अब मसाले को चेक करेंगे। तो यहाँ पे देखिए मसाले हमारे अच्छे से कुक हो गए हैं। देखिए पैन को छोड़ दिया है, इसमें थोड़ा थोड़ा सा ऑयल भी रिलीज़ हुआ है। अब हम यहाँ पे ऐड करेंगे चार उबले हुए आलू, जिनको मैंने इस तरह से मैश कर लिया है। तो आप कद्दूकस भी कर सकते हैं या आप इस तरह से मैशर से मैश कर सकते हैं। तो मैंने मैशर से मैश किया है और हम आलूओं को अच्छे से मिक्स कर देते हैं इसमें। अब हम यहाँ पे डालेंगे पाव भाजी मसाला। तो यहाँ पे मैंने चौथाई टीस्पून लिया है पाव भाजी मसाला और इससे बहुत ही अच्छा इसमें फ्लेवर आता है। आप चाहें तो आप यहाँ पे गरम मसाला भी ऐड कर सकते हैं, बट पाव भाजी मसाला इसमें बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। और सारे मसाले, टमाटर और आलू अच्छे से मिक्स हो जाने चाहिए। थोड़ा नमक ऐड कर देंगे और इसको हम लो टू मीडियम हीट पे करीब एक या दो मिनट के लिए इस तरह से फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने करीब इसे दो मिनट के लिए इस तरह से फ्राई कर लिया है चलाते हुए। अब हम यहाँ पे हरा धनिया मिक्स करेंगे और देखिए हमारी जो स्टफिंग है थोड़ी सी ड्राई हो चुकी है और बहुत ही अच्छा कलर है, खुशबू तो बहुत ही अच्छी आ रही फ्रेंड्स। तो हमारी स्टफिंग रेडी है, इसको अब हम हटा लेते हैं और इसे हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र करेंगे ताकि जल्दी से ठंडी हो जाए। तो बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, बट थोड़ा सा ठंडा हो जाने दीजिए। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अब यहाँ पे हम shimla mirch के हर एक पीस में भरेंगे अपनी स्टफिंग। तो यहाँ पे कंजूसी बिल्कुल नहीं करना है। यहाँ पे करीब दो से ढाई चम्मच इसमें अच्छे से भर देना है, देखिए इस तरह से। और जब ये स्टफिंग अच्छे से भरी होती है तो खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। तो देखिए एक पीस रेडी हो गया है, दूसरा भी हम इसी तरह से भर देंगे और वैसे ही अच्छे से ये कुक होती है, वरना तो स्टफिंग निकल जाएगी। तो जब आप इसे कुक करेंगे तो अच्छे से इसको दबा दबा के भरना है। और यहाँ पे देखिए दूसरा भी पीस हमारा रेडी हो गया है। फ्रेंड्स अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी ही यूनिक वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको मेरे हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। अब चलिए चलते हैं इसको कुक करने। तो यहाँ पे मैंने सेम कढ़ाई ले ली है। कढ़ाई में मैं ऐड करूँगी दो छोटा चम्मच ऑयल। ऑयल जैसे ही गर्म होता है हम इसमें थोड़ी सी हींग ऐड करेंगे। हींग का टेस्ट अच्छा लगता है इसलिए मैंने ऐड की है। साथ ही यहाँ पे हम करीब दो से तीन पिंच ऐड करेंगे रेड चिली पाउडर और चौथाई टीस्पून ऐड करेंगे यहाँ पे हल्दी पाउडर। सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर देते हैं और मसाले हमारे यहाँ पे जलने नहीं चाहिए और हीट को आप यहाँ पे लो कर दीजिए। और देखिए अब हम मसालों के साथ यहाँ पे अपनी stuffed shimla mirch ऐड करेंगे। फ्रेंड्स यहाँ पे जो हमारी shimla mirch हैं इनको आप दो तरह से बना सकते हैं। एक तो आप इस तरह से बना सकते हैं और दूसरा तरीका जो है वो मैं आपको अभी बताऊंगी। तो देखिए अब हमने इस तरह से इनको ऐड किया है और अब हम इन्हें ढक देते हैं करीब एक या दो मिनट के लिए लो हीट पे।
और देखिए करीब दो मिनट हो चुके हैं, अब हम इनको चेक करेंगे। देखिए एक साइड ये इस तरह से सिक चुकी हैं, तो हम इनको अब पलट देते हैं। थोड़ा सा देखिए स्पॉट भी नज़र आ रहे हैं, तो हम इन्हें अब पलट देते हैं अच्छे से। और यहाँ पे आप पलटने के लिए कोई नाइफ़ ले सकते हैं या फिर आप इस तरह से स्पून ले सकते हैं, फॉक ले सकते हैं और अच्छे से इन्हें हम पलट देते हैं। स्टफिंग निकले ना, इस तरह से आप इन्हें पलट दीजिए। अब यहाँ पे देखिए जो पीछे की साइड है यहाँ पे हम थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। तो करीब एक या दो पिंच हम इस तरह से नमक स्प्रिंकल कर देते हैं ताकि इस तरफ ये जल्दी से सॉफ्ट हो जाएं। तो अब हम इन्हें दोबारा ढक देंगे और दोबारा मैंने देखिए इन्हें ढका है करीब एक मिनट के लिए। अब हम इस तरह से पलट के देखते हैं, देखिए कलर क्या आया है देखिए। तो अब हम दोबारा से इन्हें अच्छे से पलट देते हैं और आराम से पलटिएगा क्योंकि इनकी जो स्टफिंग है निकलनी नहीं चाहिए। तो इस तरह से देखिए मैंने ये सारी पलट दी हैं और अब यहाँ पे हम इन्हें दोबारा एक बार और ढक देंगे करीब एक मिनट के लिए। तो देखिए हम करीब एक मिनट बाद चेक करेंगे तो यहाँ पे हम फॉक से चेक करेंगे हमारी shimla mirch पकी है या नहीं। तो इस तरह से आप फॉक से, स्पून से या फिर नाइफ़ से चेक कर सकते हैं। देखिए इस तरह से नाइफ़ इसके अंदर डाल के हम देखते हैं तो shimla mirch अच्छे से टूट रही है देखिए। तो इसका मतलब हमारी जो shimla mirch अच्छे से कुक हो गई है। तो अब हम एक एक करके निकाल लेते हैं। तो आराम से निकालिएगा, स्पून से निकाल सकते हैं आप एक एक करके, इसकी स्टफिंग बाहर बिल्कुल ना निकले। तो देखिए हमारी shimla mirch की एकदम नई रेसिपी बनके तैयार है। तो एक तो आप इसे इस तरह से बना सकते हैं, दूसरा तरीका ये है फ्रेंड्स, इन stuffed shimla mirch को ग्रेवी के साथ आप कुक कीजिए तो ग्रेवी वाली बन जाएंगी। तो ग्रेवी में आप इन्हें दो मिनट के लिए पका सकते हैं। तो ये हमारी ड्राई shimla mirch हैं, तो इस तरह से भी आप बना के इंजॉय कर सकते हैं। एकदम नई रेसिपी है। तो रेसिपी पसंद आई है तो एक लाइक दीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही आप मुझे Facebook पेज पे भी फॉलो कर सकते हैं। Thanks for watching, bye bye.